एक गुजरात के अंदर गुजरात के अंदर एक भुरुच सहर है, भुरुच डिष्टिक, और भुरुच डिष्टिक से बारा किलोमेटर लगभग एक मंगलेश्वर गाउं है, और वहां पर ये नर्बदा नदी एक टापू बना जेती है, जमीन का एक आठसो नौसो एकड़ का जो अक्सेतर है, उसके चारों तरफ से यानि दोनों तरफ से जाके आगे मिल जाती है, उसको अपने घेरे में डाल रखे, उसको टापू बोलते हैं, तो उसके अंदर एक उसके अंदर तीस-चारिस घरों का गाउं था, पहले छोटे-छोटे जोफडियां होया करती थी, और जल का असरा लेकर ही वह वहां रहा करते थे, तो उसके अंदर उस टापू में अर्थात आठसो नो सो एकट दगह थी, वहां पर तीस-चारिस घरों का एक गाउं था, और उसमें जीवा दत्ता नाम के दो ब्राह्मन भाही रहा करती थे, और भी ब्राह्मन प्रिवार थे उसमें, अब वो जीवा और तत्वा, उसको दत के अजाता भी बोलते थे एकु दत्ता भी बोलते थे, टै को दय भी बोल देते है, तो हम शंत language में, जीवा और द्त Mouse बोलते हैं, उसमें और भी वह बहुत प्रमाटमा के चैने वाले थे थे प्रमातमा की चहा के अंदर वो इतने म CMS यह जगे जगे जाते थे, यह जाते थे अब जहां भी वो जाते थे तो ये बताया जाता था कि गुरू बिनमोक्स नहीं हो सकता और फिर ये भी कहते थे कि पूरा गुरू हो क्योंकि प्रमेश्वर कबीर जी से बहबीत हो करके वो सभी संत मंडलेश्वर ब्राहमन रिशी ये सब्द भी कहने लगे थे कि अभी गुरू पूरा हो पूरे बिनाबाद बने कोई नहीं और अपने आपको फिर पूरा सिद्ध करने के लिए बहुत शेवधार्न दिया करते थे तो जीवा दत्ता जी दोनों भाई प्रमात्मा के प्राप्ती के लिए मौक्ष कराने के उजयसे से संतों के पास जाते उनके विचार सुनते और सभी ये सब्द बोलते यही वचन कहते कि गुरू बिन मौक्ष नहीं और गुरू पूरा हो तब उन दोनों भाईयों ने स्वच्चा भी जहां जहां भी जाते हैं जिश्बी रिसी महरिसी के संत के मंडलेश्वर के गुरू के ब्राह्मन के वचन सुनते हैं आमने तो वो सारे अच्छे लगए हैं यानि परतेक संत ज्ञान देता है बगवान की चर्चा करता है हमें तो सभी अच्छे लगते हैं लेकिन ये पैचान हम कैसे करें के इनमें पूरा कौन सा है सभी अपने आपको पूरा बताते हैं इनकी वे औफ वरसी भिन भिन है इनके ग्यान में भी अंत्र है तो ये कैसे निर्ने करें के गुरू पूरा है तो उन्होंने सुचा भी देखो मनुस जीवन बार बार मिला को नी क्योंकि ग्यान जो सत्संग सुनाया जाता है जो जहां भी कोई सुनाता है तो यही कहते हैं मानुस जनम बार बार प्राप्त नहीं होता 84 लाख योनियों के अंदर धके खाकर दुख उठा करके एक बार मानुस जरी प्राप्त होता है और मानुस जरी प्राप्त करके प्रमात्मा की भक्ती नहीं की तो जीवन विर्थ हो जाता है तो पुन्यात्मा जो होती हैं लोगे थोटी सी बाती ही बहुत ज़्यादा चुब जाती है वो बैवीत हो जाते हैं वगवन क्या होगा यदि अब के मुक्स नहीं हुआ तो ना जाने कितनी बार कुछ तेगदे सुवर की योनिया प्राप्त करनी पढ़ेंगी इस दिर्ष्टी कौन से इस मानोजीवन को सफल करने के उदेशे से जीवा और दत्ता ने अपने आप सोचा कि है बगवन आमें पूरा गुरु मिलाओ हम पूरे गुरु को समझ नहीं पा रहे हैं कैसे पैचान करें तो उन्होंने आप पर एक डिसीजन ले लिया एक वट वर्क्स की यानि बढ की एक सुकी लगडी वा निच्च पड़ी थी तूटी होई काफी जनों से उसको अठा के अपने अंगन में जैसे पोदा लगाया करें जो बना के गंड़ा खोजुके और उसमें लगा जीवा गड़ जी वो सुका खूंड और फिर उन्होंने के विचार किया कि इस सुक के खूंड में इस सुक की डारी में टैनी में हम मंडलेश्वर संतों के चर्ण दोक है और चर्णामरत डालांगे यदि चर्णामरत डालने से या सुखी टैनी हरी होगी हम उसको पूरा गुरू माल लेगे वैसे पुन्यात्माओं ये कोई तरीका नहीं था पूरे गुरू की पैचान का पर वो बोड़े बाले थे शर्दागणी थी बगवान में और पूर प्रमात्मा और पूरे गुरू की लिए वो तड़ रहे थे तो प्रमात्मा अपने ऐसी आत्माओं के लिए कोई ना कोई तरीका बनाता है उन्होंने क्या किया किसी भी मंडलेश्वर के पास जाते और उनसे उपदेश की प्रार्थना करते उनके चर्ण धोके और अपने पातर में डाल लाते अब चर्णा मरत तो कोई भी दे देता है गुरू संथ आके उसमें डालते हैं कई एक को अपने घर पर भी बला देते हैं कोई आसपास जा रहा होता वहाँ पहले उनके चर्ण दोते आहर कराते और उस लकड़ी में पानी डालते कुछ ने हुआ ऐसे कई वर्स बीत गए है अब उन दोनों भाईयों ने प्रातना की रोकर एक प्रमात्मा है मालिक पूरा गुरू कोई है नहीं क्योंकि हमारी टैनी हरी हुई नहीं इनके चर्ण अमरत से और पूरे गुरू के बिना ये मानुस जीवन विर्थ हो जाओगा ये प्रमेश्वर या तो पूरा गुरू मिला है और नहीं तो हम अपने दास के इस सरीरों को हम दोनों भाईयों के सरीर को मनुस जीवन को खतम कर दो इसको खतम कर दो परमात्मा और उसमें सेस जनम देना हमारा ये मनुस जीवन का जिसमें परच्वी पर कोई पूर्ण संत आया हुआ हो वरत्मान में परच्वी पर कोई भी पूर्ण संत नहीं है इतना कहकर के घंटों रोए घंटों रोए अब पुन्यात्माओं जब आपको तडफ होगे बगवान के पाने की फिर आप जी का यही हाल होगा प्रमात्मा पाने के लिए राजाओं ने राज त्याग दिया और शरीर का कोई धान ने दिया कठिन से कठिन तप किये तो उसी सती थी यह सती थी उन्हीं पुन्यात्माओं की होती है जो पूनर जनर से भी पगती करते हुए आ रहे हैं कहते हैं संतों से सादा से ती मस्करी और चोरा नाल खुसाल यह तो मल अखाड़ा जीते हैं यह युगन युगन के माल है यह जो निकमी आत्मा हैं वो संतों के साद बदमासी करते हैं मजा करते हैं उनको तंग करते हैं और उन चोरा नाल खुसाल जो नकली संत हैं बकवाज करते हैं उन तरह जी रहे हैं उनके साथ प्रसंद रहते हैं और कहते हैं मल अखाड़ा जीते हैं ये युगन-युगन के माल माल मिन रैसलर पहलवान पहलवान वही होता है जो पहले अक्सरसाइज करता है प्रैक्टिस कर रहा होता है तो आप कई जन्मों से ये रिहरसल करते आ रहे हो आप कई जन्मों से भगवान के अखाड़े के माल हो पहलवान हो तो ऐसे ही वो जीवा और दत्ता भी वो युगन-युगन के माल थे उन्ही में ये प्रेरिना होती है प्रमात्मा के पाने की जैसे मीरा बाई युगन-युगन की माल थी ना समाज देखा के बढ़गवान देखा चै कुछ भी हो मारों चे छोड़ो तो ये माल होती है ये पहलवान थे मालिक के पाले के और सफल हुए ऐसे ही जीवा दता वो युगन-युगन के युगा-युगा से वो पहलवानी यानि भगती करते हुआ रहे थे और उस भगती ने फिर अंगडाई ली पिछली पुन्यने और बहुत तरफते छे बहने तक लगबग फिर रोते रहे ये बगवान या तियसरी छुट जा या कोई संत मिलाओ मालिक एक दिन क्या हुआ प्रमेश्वर कहते हैं सोचल सीदर मैं करूं अपने जन के काज गोता मारू सुरग मैं जा पैठों पाताल कहे कबीर ढूंडता फिरूं अपने हीरे मानिक लाल उलाल मैं को ढूंडने के लिए मालिक वह पहुंच गे दोपैर के समें उनकी उस जौफडियों में यानि उसकी गली में चले जा रहे हैं अब जीवा बाहर आया जीवा ने देखा कि एक संत आ रहा है उसने अपने भाई से जा कर कहा कि भाई एक संत आ रहा है आपकी आग्या हो तो उसे बुला लाओ अब जत्ता ने कहा कि भाई आपने देख लिया मंडले स्वरों को भी देख लिया हमने इनके पास कुछ नहीं है और क्यों जखम ने आकर रहे हैं और कई दिन रोना पड़ेगा कुछ ना पावे इनके पास अब वो क्या देखा कि वो प्रमातमा उनके गली आगे से आगे कुछ ले गे जैसे किसी का घर पूछ रहे हों ढूंड रहे हों तो दत्ता बार-बार जीवा के कहने से दत्ता बाहर गया जीवा बड़ा भाई था दत्ता का दत्ता ने बार बार कहा जीवा, आप आपकी आग्या हो, तो मेरा इसाज दिल करे है, इस संत न बुलाए ले हूं मैं, अब जीवा न कहा वे कोई बात ने, अब तेरी इच्छा है तो ले आ मैं क्यों मना करूं तुझे, देख ले, वो वापस गे तो परमात्मा फिर वापस आ तो दत्ता ने जाके चर्ण पकड़ दिये हैं, और कहा परवर्दिगार, ये दास की जोफडी है, एक बार दर्शन दो, पभीतर करो दास की कुटिया को, परमात्मा बोले चल भाई, आगे अंदर, जैसा भी घर पर व्यस्था थी, कोई बैठना मुट डादे दिया, कोई छ थाली ला, थाली प्रात ला, चर्ण दोएंगे, महराज आए, भगवान आए, यानि संत आए है, संतो परमात्मा का रूप होता है, उनका ट्रेनिंग धिवा देलीगी, चर्ण दोए पानी से, और जीवा ने कहा जा दत्ता, संतों के चर्णा मर्द को कहीं ऐसे वैसे ने डा जाल दी उसमें पोदे में, आक अच्छा जी, अवदत्ता ने जाकर वो, जो ही पानी डाला, उस तसले से प्रांथ से जाय साभ जीश में पातर में डाल रह था था, और पानी डालते डालते ही, कोपल फूटे ही, उस बट बरक्स कीटे नहीं के, बोलो सत्गुर देव, कीज अब दत्ता ने आवाज लगाई, जीवा दोड के आना, जीवा जल दिया, अज जीवा गया, अज क्या कि देख, बगवान आगे, आज इसकी चाथ ही वो मिल गया मारे को, अब देखे थोड़ी देर में पूरी कोपल फूट गी हुए, इतने लंबे-लंबे पत्ते होगे, एक एक पएर पकड़ लिया, रोवां बुरी तरह ने उमों की तरफ देखें, बगवान आप कहां छुपे थे, अब परमात्मा आप कहां छुपे थे, अमने तो सोच लिया था, कि ये जीवान बरबाद होगा, और यही प्रात्रा करते थे बगवान, या तो इस जीवान हमा परमात्मा ने कहा कभीर जी ने, कि भाई बच्चा, अगर परच्वी पर संत ना होगा, इसमें आग लग जागी, यहां रह नहीं सकता प्राणी, यह तो संत यहां मैं रखता हूं एक आद अपना भगत प्यारी आत्मा या स्वेम आता हूं, जिस्चे परच्वी पर बैलें परच्वी पर संत ने होगा तो इसमें आग लग जागी पूरी परच्वी कटका मरजाब पसमें इतना बुरा हाल हो जाएगा, तब उन्हों ने कहा कि ही परमात्मा, हमने तो आपकी बहुत इंतजार के लिए, आप ने आते तो हम सहें में और जाजा जीवित रहते, क्योंक कि सूक काटा हो गए थे, और उनका बुरा हाल था, अब दौनों ने उपदेश लिया, अब उपदेश लिया, ग्यान सुनिया, सब से न्यारा ग्यान, और सब से न्यारा ग्यान, उस ग्यान से परमात्मा आते रहे, उनको ग्यान सुनाते रहे, आते रहे, ग्यान सुनाते र तो उस ध्यान को पिर शुनाने लगे अपने ब्रहुन वरग में अब्रहुन वरग तर्राम वरकर संतु प्रमान को ईजा उनी। फट स्फजित के सुनने नहीं बहर भूँर के शज़ोगों अब उन्होंने पूछा भी तुमने गुरू कौन बना लिया इसा नौश्टिक जो विर महभिशनु में इस से भी अलग कोई बगवान बताता है तो उन्होंने बताया कि बनारस में कासी में हमारे यानि परमात्मा ही आई हुए है वो पूर्ण ब्रह्म है पूर्ण परमात्मा है कवीर जी परमात्मा आएंगे तुम्हें मिलवाएंगे तो परमेश्वर फिर आगे अपने बगतों को संभालने के लिए जीवा दत्ता ने गाओं वालों से कहा कि आजओ आज बगवान आए है अब ग्यान तो सुना नहीं सुरू से पूछने लगे तू कौन है तेरी जाती क्या है वो ब्रह्मन लोग बोले तूने हमारे भाईयों को हमारे धर्म के लोगों को बिस गाइड कर दिया है तू मुस्लमान है या क्या है प्रमात्माने कहा जात ना पूछो संत की पूछ लीजिये ग्याने मौल करो तलवार का पड़ी रहन दो म्याने लेकिन नहीं माने प्रमात्माने कहा भी मैं जुलाहा जुलाहा हूँ और कबीर मेरा नाम है और कासी मैं रहता हूँ वैसे मेरा मूल ठिकाना सत लोक है अब सत लोक उन न सुना नी कदे वो सत लोक न समझे के कहने लिए कि अच्छा धानक है तुधानक है कहाँ पक्का धानक हूँ भाई सारी सेष्टी के रचन बनाने वाला भी मैं ही धानक हूँ और कप्डे बुनने वाला यहां पर भी मैं धानक हूँ सब उठकर चले गए फिर उनका एक मीटिंग होई पंचायत होई कहने लगे वह जीवादत्ता को जाती से डाल दो यह तो धानक का चेला बन गया इसने तो हमारे जाती का नास कर दिया एक सुदर का चेला बन गया हम कहां मूँ दिखाएंगे उनकर दिया फैसला सुना दिया फुरमान कि जीवा और दत्ता का आपस में भाही चारा बंद ओका पाणी बंद और कोई नहीं बात करें इनके सब जगे चिठी लिखके बेचती अब दोनों बहुत दुखी हो गए लेकिन ग्यान ऐसा है परमात्मा का सारा संसार रुष्ट हो जावे यह मारग नहीं छूट सकता फिर वो माल थे मेरावाई की तरह योगन-योगन के माल थे पहलवान थे अर्माल हो भी हो जो समने ढदादे तो उनको को जो तो तो नहीं जोतो ही को जग उतागा गलत फिर कोई बात ना परमात्मा का यह उने हो मिल गया फिर क्या हुआ कि जीवा के लड़का था, अर्दत्ता के लड़की, दोनों व्योहा योग हुए, अब कोई ब्रहमना आथ टेकन दे नी, मुझा लगांगा ब्या क्यों करें, प्रमात्मा आए चंता व्यक्त की, के परपू ऐसे ऐसे समझ्या आगी हमारे सामने, वैसे तो आपके दास हमर्पित ह हैं, आपके बच्चे भी ग्यान को समझ चुके हैं, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है, हमारे बिना ब्याइ रह जाएंगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं हमना है, आपके ग्यान से में प्राप ग्यान हो गया, पता लग गया, के एक लग पूत सवा लग नाती, उस रावनकाज दी वा लावनिया भी कोई नहीं है, यह तो सब ने जाना है, लेकिन इन लोगों ने हमारे साथ बुरा कर दिया, इन ब्रहामनों ने हमारी हुकापानी बंद भाईचारे से अमल कर दिये, हमारे बच्चों के रिस्ते भी यह नहीं लेते, ना करते, प्रमात्मा बोले तुम एक क करो, जगे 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 जा के कह जो भाई, या तो मारे बच्चों का ब्या करो और अउन जो, और नहीं होने देते हो, तो हम इन दोनों बच्चों की साज़ी करेंगे आपस में, जीवा का लड़का दबता की लड़की, इन दोनों का ब्या आपस में करेंगे, हम और के करें, अब उन्होंने ऐसा ही एक प्रोगंडा फैला दिया अब ब्रामना की फेर पंचायत हो एक भाईयू जमानास हो गया बाण भाई का ब्या होगा कि तमू दिखावाँगे उनकी पंचायत होगी कहने लगा के विचार किया कि भाई लड़का लड़की का के दोस है गलती तो उन्होंने कुम्या की है तो हम ये तो अलाओड कर जो भाई लड़की का और लड़का की ब्या अन्य स्थान पर हो सकता है तो उन्होंने कहा कि ऐसे नहीं भाई फिर तो कोई ब्यान आ करें उनका है तो अमनों करो लड़के और लड़की ने गोद ले लो और फिर हम ब्या करेंगे तो वो आए सारे कठे हो गए कि खबरदार दे तुमने आपस मैं साथ दीन भरष्ट किया तो और ये लड़के लड़की तो हमारे है ये लड़का लड़की हमें दो हम इनको गोद लेते हैं हम साथी करेंगे इनकी कित्ता करें डंग से तो उन्हें से कोई लेना देना नहीं वो बोले ठीक से ले जाओ थरे लड़का लड़की ने वास समय से भी अलकर दी, ब्या ली भी परमातमा ने, उन्हा आप पर ब्या करया, दोन्हों बच्चों का वास सरदर्द भी अटाइ दिया, ब्या का खर्चा भी ना हुआ, तो फिर थोड़े दिना वसी दे ओगे, ग्यान समझ मान लागा, दिरे दिरे क्योंकि वो बच्चे ज इस नगरी में तक्रीवन करन लाएगे, अब जो वो शुके टेहनी बच्चे वर्क से, मैं जर्नामरत दाला था टेहनी में, वो एक पेड़ बन गया पूरा, और वो पेड़ आज भी विदमान है, छस्सो वर्स होगे उसने, वो पेड़ आज भी विदमान है, और वहां पर क प्रागत महनतों का वहां एक आश्रम बना हुआ है, जो इन यादगारों को सभाले हुए है, उसको हम देखकर आए थे, स्वेम आखों देखकर आए है, एक बार गए थे हम देखने के लिए, उसमें मंगलेश्वर गाउं से, नोका में बैठकर जाना पड़ता है, सामने एक बीच में दरिया है, उसको पार करके सामने वो सथान है, टीपटा पूसा, तो वो बता रहे थे कि पहले ये वट वरक्स इस पूरे अक्सेतर में पहला हुआ था, यानि बढ़ की एक ऐसी विस्था होती है, एक बढ़ ने आगए बढ़ ड़न की जगे मिल जाओ, वो उपर स इसकी दाड इसी आती है नीचे जड़ें, और जमीन में गुष जाती है, और कुछी देर में वो पूरा पिलर सा बन जाता, सपोर्ट देती है, और आहार खुराग देती है, फिर आगे टै नीच ली जाती है, यानि बहुत दूर तक जा सकता है, लेकिन अब उसको काट है यानि दो एकड ऐसे बट गहा है और है जासरू ने दो विदुमान है तो ऐसे चार पांच एकड में अब भी वो रिदमान है. सेस बचा हुआ, बड़ी बड़ी दाड़ी उसको नीचे गड़ी जाए, ले बड़ी पैड उगए ऐसे. तो वहाँ अब महंत है, उनसे भी पूछा, वहाँ के गाहँ नगरवालों से भी पूछा, तो उन्होंने यही बताया कि यह कबीर परमात्मा जी, जीवादत्ता नाम के दो भाई-ब्रामन भाई रहते थे, उनको ज्ञान जिया था, उन्होंने एक सर्त रखी थी, उस कारण से यह वह सुक्य वरक्स की तैनी युपेड रूप दाण करगी, आज भी वे परमान वहाँ विदमान है, पुन्यात्मा, परमात्मा हमें यही बताते हैं कि पूरा तो गुरु हो, और फिर सत्संग अवस्य अटेंड करे हैं, उस संत के फिर चर्णों से दूर ना हो, आप सुन रहे थे जकतकुरू तत्वदर्शी संतरामपालजी महराजी के मंगल प्रवचन, अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजे हमारी वेबसाइट www.jakatkarururampalji.org संतरामपालजी महराजी के शुब आशिवात से पूरिव विशुभर में 500 से भी जादा नामदिख्षा केंद्र हैं, जिन पर संतरामपालजी महराजी द्वारा ऑललाइन निशुल्ट नामदिख्षा दी जा रही हैं, अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541 अपने लिए संपर्क करें